स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKRSTUDY CTET point YouTube channel पे। इस चैनल के माध्यम से आप एक और सी टेट और बी एड डी एड और स्टेट के एग्जाम से जुड़े हुए महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे। वह टॉपिक है आपका समावेशी शिक्षा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका ये समावेशी शिक्षा। इससे भर भर के क्वेश्चन आते हैं आपके टीचर एग्जाम जो भी होंगे सारे एग्जाम में इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए यह टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे समावेशी शिक्षा के बारे में और जानेंगे क्या जानेंगे आप आज के इस वीडियो में, तो समावेशी शिक्षा क्या है, फिर आप जानेंगे कि समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या है, फिर आप जानेंगे कि समावेशी शिक्षा का परिभाषा क्या है और साथ ही साथ समावेशी शिक्षा को लागू करने का क्या महत्व है, क्या इसकी खासियत है, क्या इसकी विशेषता है, आप इन सबों के बारे में अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग जानते हैं, स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और जानते हैं समावेशी शिक्षा के बारे में, समावेशी शिक्षा आखिर होता क्या है। देखिए समावेशी शिक्षा जो है इसका सिर्फ एक ही मतलब आप ऐसे याद रखिएगा कि सबको शिक्षा, ठीक है, यानी कि सबको समान शिक्षा। अगर ये बात आप अगर आप याद रखते हैं तो आप समावेशी शिक्षा के अर्थ को बहुत ही ईजिली समझ जाइएगा। समावेशी शिक्षा का मतलब क्या है कि सबको शिक्षा दीजिए और साथ ही साथ समान शिक्षा दीजिए, मतलब किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। इस शिक्षा पद्धति का यही एक मेन उद्देश्य होता है। आखिर हम बात करेंगे कि इसमें किस प्रकार से सबको समान शिक्षा दी जाती है, तो चलिए इसको भी हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। देखिए बालकों के बीच जो भी विभिन्नता पाई जाती है, है ना, प्रत्येक बालक के बीच हम लोग जानते हैं कि विभिन्नता पाई जाती है, इसी विभिन्नता को वैयक्तिक विभिन्नता भी कहा जाता है। तो वो विभिन्नता अनेकों प्रकार से पाई जाती है। जैसे कि कोई बच्चा मान लीजिए कि आर्थिक स्थिति से संपन्न परिवार से आता है, तो कोई बच्चा पिछड़ा परिवार से आता है, तो कोई बच्चा मंद बुद्धि का होता है, तो कोई बच्चा तीव्र बुद्धि का होता है, कोई बच्चा सामान्य होता है, तो कोई बच्चा शारीरिक रूप से विकलांग होते हैं, कहने का मतलब कि असक्षम होते हैं। तो इस प्रकार से आप पाइएगा कि एक बच्चे दूसरे बच्चे से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। तो इसी को क्या कहा जाता है, वैयक्तिक विभिन्नता कह सकते हैं, या फिर या फिर आप कह सकते हैं कि बच्चों के बीच जो भिन्नता है उसके ये अनेकों प्रकार हो सकते हैं, आधार हो सकते हैं। तो ये जो भिन्नता हुई इसके आधार पे हमें किसी भी प्रकार की भेदभाव कभी भी नहीं करना है। यानी कि आप जो समावेशी शिक्षा के माध्यम से बच्चों को शिक्षा देंगे तो ये सिर्फ एक ही चीज़ पर फोकस करती है कि यह जो शिक्षा प्रणाली है इसमें बिना किसी भी भेदभाव के, बिना किसी अंतर के समाज के प्रत्येक वर्ग के बच्चों को एक साथ शिक्षा प्रदान करने की ये एक प्रक्रिया है, ये एक प्रणाली है। और ऐसा एक साथ क्यों शिक्षा प्रदान की जाती है, ताकि समाज के सभी वर्गों के जो भी बच्चे आते हैं सबको एक स्तर पे लाया जा सके, एक मुख्य धारा से जोड़ा जा सके। कहने का मतलब ये है कि कोई अगर अमीर परिवार से बच्चा आता है उसको भी सेम शिक्षा दी जाएगी, कोई गरीब परिवार से आता है उसको भी सामान्य शिक्षा दी जाएगी, कोई अगर विकलांग बाल-, बालक है तो उसको भी वही शिक्षा दी जाएगी जो एक सामान्य बच्चों को शिक्षा दी जाती है। ठीक है, कोई अगर राजा का बच्चा अगर पढ़ रहा है, म-, कहने का मतलब है कि मतलब उच्च परिवार के बच्चे आ रहे हैं तो उसको भी वही शिक्षा दी जाएगी, या फिर कोई मजदूर का बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है, सबको एक साथ बैठा करके एक ही जगह पे शिक्षा दी जाएगी। यही होता है हमारा समावेशी शिक्षा, यानी कि किसी भी प्रकार से किसी के बीच भेदभाव नहीं किया जाता है, बिल्कुल भी भेदभाव के नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती है समावेशी शिक्षा में। इसको समझने के लिए चलिए थोड़ा सा और हम आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल की मदद से समझाते हैं। जैसे कि एक सामान्य बच्चे को ले लीजिए, जिसका हम लोगों ने एक यहाँ पर इंडिकेट किया है त्रिभुज से, यानी कि इस प्रकार की आकृति से।
जैसे कि आप समाज में पाएंगे कि कुछ विकलांग बच्चे भी होते हैं, जिसको हमने वृत्त से यहाँ पर डिनोट किया है। कुछ ऐसे ही बच्चे होते हैं जो गरीब परिवार से आते हैं, जिसको मैंने एक अलग आकृति यहाँ पे प्रदान किया है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो अमीर परिवार से आते हैं, जिसको यहाँ पे मैं एक अलग आकृति यहाँ पे प्रदान किया है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जैसे जाति धर्म वगैरह का भी आप यहाँ पे बहुत सारा मैटर आ जाता है। तो हिंदू हैं, जैसे मान लीजिए कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, कोई ईसाई है। हिंदू में भी कोई उच्च जाति का है, कोई निम्न जाति का है, या फिर मुस्लिम में भी कोई उच्च जाति का है, कोई निम्न जाति है। तो कहने का मतलब कि अंतर अनेकों प्रकार से होते हैं, भिन्नता अनेकों प्रकार से होती है। लेकिन समावेशी शिक्षा क्या कहता है कि जितने भी सारे आपने यहाँ पर देखा अलग अलग रूप में मैं उसको यहाँ पर इंगित इसलिए किया था चूँकि अब आपको आगे अच्छे से समझ में आएगी। देखिए, समावेशी जो कक्षा होती है, यानी कि विद्यालय का जो कक्षा होगा, जो समावेशी शिक्षा के अकॉर्डिंग विद्यालय का कक्षा होगा, मान लीजिए कि ये वो विद्यालय का कक्षा कक्ष है, तो इसमें सारे बच्चों को बिना किसी भेदभाव के सारे प्रकार के बच्चों को यहाँ पे सम्मिलित किया जाएगा। देखिए, मैं यहाँ पर सारे प्रकार के जो जो अलग अलग तरह से आकृति से डिनोट किया था सारे अलग अलग बच्चों को, जैसे कि अमीर बच्चों के लिए, गरीब बच्चों के लिए, हिंदू के लिए, मुस्लिम के लिए, उच्च परिवार से आने वाले के लिए, निम्न परिवार से आने वाले के लिए, मंद बुद्धि के लिए, तीव्र बुद्धि के लिए, विकलांग बच्चों के लिए, सामान्य बच्चों के लिए, सारे के लिए अलग अलग तरह की आकृति मैंने आपको बताया था। देखिए, ये जो कक्षा कक्ष है, ये विद्यालय का कक्षा कक्ष है, इसमें आप देख रहे हैं कि सारे बच्चे बैठे हुए हैं। कहने का मतलब कि आप इसको सपोज कर सकते हैं ऐसे। तो इसका क्या मतलब निकल रहा है कि एक विद्यालय का कक्षा कक्ष वैसा कक्षा कक्ष जिसमें सारे प्रकार के बच्चे, यानी कि सामान्य बच्चे और विशिष्ट बच्चे भी एक साथ एक ही कक्षा कक्ष में अध्ययन करते हैं, शिक्षा को प्राप्त करते हैं, वैसे शिक्षा प्रणाली क्या कहलाएगी आपकी? समावेशी शिक्षा प्रणाली कहलाती है। मुझे अब इतना उम्मीद है कि आप लोग समावेशी शिक्षा प्रणाली को समझ गए हैं कि इसमें किस तरह से शिक्षा दी जाती है, कौन-कौन से बच्चों को शिक्षा दी जाती है। आगे चलिए हम लोग इसके बारे में और अध्ययन करते हैं और जानते हैं समावेशी शिक्षा के संदर्भ में कुछ और बातें, जैसे इसकी परिभाषा को हम लोग लेकर के चलते हैं कि हम लोग इसको डिफिनेशन कैसे दे सकते हैं, परिभाषित कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, समावेशी शिक्षा की ऐसी शिक्षा पद्धति होती है जिसके अंतर्गत शारीरिक रूप से बाधित बालक या फिर सामान्य बालक के एक साथ सामान्य कक्षा में शिक्षा दी जाती है। आप यहाँ पर सिर्फ शारीरिक रूप से बाधित बालक या फिर सामान्य बालक भी कह सकते हैं, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि सामान्य बालक और विशिष्ट बालक दोनों को एक ही विद्यालय में के एक ही कक्षा कक्ष में शिक्षा देने का प्रावधान किया गया है। वह जो शिक्षा प्रणाली है वह हमारा समावेशी शिक्षा प्रणाली कहलाती है, राइट। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। देखिए, यहाँ पर और भी बात है, जैसे शारीरिक रूप से बाधित बालकों को कुछ अधिक सहायता जरूर प्रदान की जाती है। जैसे मान लीजिए कि आपके कक्षा कक्ष में कोई मंद बुद्धि के बच्चे होते हैं जो एक सामान्य बच्चों की तुलना में थोड़ा सा अधिक समय लेते हैं कोई भी कंसेप्ट को समझने में, तो एक शिक्षक वहाँ पर कक्षा कक्ष में उसको कुछ विशेष सुविधा जरूर प्रदान करेंगे, जैसे कि उसको समझाने के लिए कुछ अलग विधि का प्रयोग करेंगे या फिर उसको एक्स्ट्रा टाइम देंगे समझाने के लिए। लेकिन उसको क्या है कि अलग रूप से अलग कक्षा में ले जाकर शिक्षा नहीं दी जाएगी, शिक्षा दी जाएगी वह उसी कक्षा कक्ष में शिक्षा दी जाएगी जिस कक्षा कक्ष में बाकी के सामान्य बच्चे बैठे हैं। यही होता है हमारा सामान्य शिक्षा, सॉरी सामान्य शिक्षा बोल दिया मैं यहाँ पे, समावेशी शिक्षा, ठीक है। यही होता है हमारा एक समावेशी शिक्षा पद्धति में इसी चीज़ को फॉलो किया जाता है। बाकी की चीज़ और भी हम लोग अध्ययन करेंगे।
जैसे कि समावेशी शिक्षा की विशेषता को हम लोग अगर देख लेते हैं तो हमारा यह टॉपिक फुल्ली कंप्लीट हो जाएगा समावेशी शिक्षा। तो देखिए समावेशी शिक्षा की क्या विशेषता हो सकती है। सबसे पहली बात तो ये है कि समावेशी शिक्षा में एक ऐसा शिक्षा प्रणाली है, एक ऐसा प्रारूप दिया गया है जिसमें अपंग बच्चा हो या फिर सामान्य बच्चा हो, दोनों को समान शिक्षा के अवसर प्राप्त होते हैं और वे समाज में अन्य लोगों के भांति आत्मनिर्भर होकर के अपना जीवन को यापन करने के योग्य बन जाते हैं। चाहे वो अपंग बच्चा हो या फिर सामान्य बच्चा हो, दोनों को शिक्षा का अधिकार दिया गया और साथ ही साथ एक ही कक्षा कक्ष में बैठा के शिक्षा दिया जाता है समावेशी शिक्षा में। यही तो इसकी विशेषता है। नेक्स्ट बात हम बात करेंगे कि यह अपंग बालकों को कम प्रतिबंधित तथा अधिक प्रभावी वातावरण उपलब्ध कराती है, जिससे भी सामान्य बालकों के समान जीवन यापन कर सके। देखिए एक प्रभावी वातावरण उपलब्ध जरूर कराती है, आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, लेकिन उसी कक्षा कक्ष में जिस कक्षा कक्ष में बाकी के सामान्य बच्चे बैठे होते हैं। ऐसा नहीं कि उसको अलग से दूसरे कक्षा में ले जाकर के उसको पढ़ाया जाएगा, तो वो आपका वहाँ पर समावेशी शिक्षा ना होकर के वह एकीकृत शिक्षा हो जाएगा, ठीक है, विशिष्ट शिक्षा प्रणाली में वो आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर समावेशी शिक्षा पढ़ रहे हैं, तो इसमें एक ही साथ शिक्षा देने की प्रावधान करी गई है। समाज में अपंग तथा सामान्य बच्चों के जो मध्य दूरी होती है, यानी बीच की जो दूरी होती है, उसको आपस में सहयोग की भावना प्रदान करने हेतु समावेशी शिक्षा का निर्माण किया गया है, गठन किया गया है, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट इसकी विशेषता के तौर पर हम लोग जानेंगे कि समावेशी शिक्षा विविधता का उत्सव मनाती है। कहने का मतलब क्या है कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत बहुत सारे जो बच्चे आएंगे, विभिन्न विभिन्न कैटेगरी के बच्चे आएंगे, विभिन्न विभिन्न प्रतिभा को लेकर के आते हैं, तो सारे में क्या है कि विविधता होती है और उसका एक उत्सव मनाती है। कहने का मतलब कि इसमें सभी बच्चे, सभी शिक्षक एक संसाधन के रूप में इस्तेमाल करते हैं सारी चीज़ों को, है ना। ऐसी व्यवस्था जिसके अंतर्गत क्या है कि शारीरिक रूप से विकलांग बालक भी सामान्य बालकों के समान महत्वपूर्ण माने जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे बातचीत नहीं है, विकलांग है, ठीक है। कहने का मतलब है कि ऐसे व्यवस्था प्रणाली है ये समावेशी शिक्षा, जिसमें जिसके अंतर्गत क्या होता है कि शारीरिक रूप से अगर कोई बच्चा विकलांग भी है, वह भी सामान्य बालकों के समान ही उसको महत्व दिया जाता है, उसको भी उतनी ही बातें बताई जाती है जितना सामान्य बच्चों को बताई जाती है, किसी भी प्रकार की भेदभाव नहीं की जाती है। चलिए नेक्स्ट जो इसके बारे में और हम अध्ययन करेंगे वह है कि समावेशी शिक्षा का क्या उद्देश्य है और किसकी क्या महत्व है। हम जो यहाँ पे लागू कर रहे हैं अपने कक्षा कक्ष में या फिर अपने पैटर्न में समावेशी शिक्षा का, तो इसको लागू करने का क्या उद्देश्य है, चलिए इस पर थोड़ा सा हम लोग जानकारी को प्राप्त कर लेते हैं। जैसे कि आप पाएंगे कि समावेशी शिक्षा क्या होता है कि इस प्रकार की जो व्यवस्था में अपंग बालक को सामान्य बालकों के साथ शिक्षा देने की प्रावधान की गई है, जिसमें क्या होता है कि अपंग बालक अपने आप को हीन नहीं समझते हैं। कहने का मतलब कि होता है ना कि कोई बच्चा विकलांग है तो वो सामान्य बच्चा के साथ थोड़ा सा संकोच महसूस करता है कि वो कितने अच्छा चल फिर रहा है, बोल बातचीत कर रहा है, हम वहाँ पर थोड़ा अपने आप को हीन महसूस करते हैं। तो ऐसा उसको यहाँ पे नहीं होता है, क्योंकि सभी बच्चों को एक ही कक्षा कक्ष में और एक समान महत्व दिया जाता है। ऐसा नहीं कि जो सामान्य बच्चे हैं उसको ज़्यादा वहाँ पर समझाया जाएगा, ज़्यादा उसका महत्व दिया जाएगा और विकलांग को कम, ऐसा नहीं किया जाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि जो बच्चे थोड़ा सा अपंग होते हैं वो अपने आप को हीन नहीं समझते हैं, इसीलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण शिक्षा पद्धति है, प्रणाली है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अपंग बालक सामान्य बालक जब एक साथ दोनों मिलकर के शिक्षा को ग्रहण करते हैं तो इसमें एकीकरणता के कारण सामाजिक गुण को अन्य बालकों के साथ ग्रहण करने का अवसर मिलता है और इसमें परस्पर सामाजिक गुणों, उसके व्यवहारों को सीखते हैं बच्चे और आपस में सहयोग की भावना पनपती है। ये भी समावेशी शिक्षा का एक बहुत ही महत्वपूर्ण उद्देश्य है, ठीक है, कह सकते हैं इसको। और उसमें क्या होता है कि जब ऐसी चीज़ें होगी, जब सब बच्चे आपस में एक साथ सीखेंगे, रहेंगे, सामाजिक गुणों में कौन कौन से गुण सीखते हैं, जैसे नैतिकता का गुण हो गया, प्रेम, सहानुभूति, एक दूसरे को सहयोग करने की बात आ गई, तो ये सारे गुण कौशल को बच्चे सीखते हैं समावेशी शिक्षा के माध्यम से। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर अपंग बच्चे या फिर आपका सामान्य बच्चे दोनों को अलग अलग कक्षा में अगर अलग अलग विद्यालय में पढ़ाया जाएगा तो आप पाएंगे कि विशिष्ट अध्यापक की आवश्यकता पड़ेगी, विशेष विद्यालय की जगह, विशेष विद्यालय की जरूरत पड़ेगी। तो ऐसे में क्या होता है कि विशिष्ट संस्था की बात कर ले या फिर विशिष्ट शिक्षक की बात कर ले तो ऐसे में अन्य स्रोतों से सहायता लेनी पड़ती है, ठीक है। लेकिन समावेशी शिक्षा में अगर आप सामान्य बच्चों को, विकलांग बच्चों को दोनों को एक साथ ही अगर आप पढ़ा देंगे तो इसमें क्या होता है कि चीज़ों की आवश्यकता कम पड़ती है। इसीलिए कहा गया है कि समावेशी शिक्षा जो है वह कम खर्चीली शिक्षा पद्धति है, प्रणाली है। समावेशी शिक्षा के वातावरण जो होते हैं इसमें समानता की उद्देश्य की भांति क्या होता है कि सभी को एक साथ समानता की भावना से देखा जाता है, किसी के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाता, जिसके कारण क्या होता है कि सभी छात्र अपने आप को एक दूसरे की अपेक्षा समान मानते हैं, उसमें हीन भावना नहीं पनपती है, ठीक है। तो यही सारे बात थी आपकी समावेशी शिक्षा से रिलेटेड। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारे पॉइंट जो मैं आपको बताया समावेशी शिक्षा से रिलेटेड, ये सारे के सारे पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, आपको किसी तरह की समस्या नहीं रह गई होगी। अगर फिर भी किसी तरह की अगर आपको समस्या लगती है समावेशी शिक्षा इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, हम उन चीज़ों को दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। और हाँ, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल वाले आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा, ताकि जब कभी भी मैं इसी तरह के और भी यूज़फुल वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो इस वीडियो में इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक ले देखते रहिए हमारे channel RKRSTUDY CTET point को। धन्यवाद।